प्यारे बच्चों नमस्कार, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा आठ विषय विज्ञान SAT-1 एग्जाम जो आज आपका हुआ था उसको हल करने वाले हैं। तो जो बच्चे नए हैं या जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, अपने साथियों को शेयर कर दें। तो शुरू करते हैं आज के इस पेपर का हल। तो पहले प्रश्न में आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी एक एंटीबायोटिक है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है इसका सही है, स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है इनमें से एक एंटीबायोटिक है। चीनी के अल्कोहल में परिवर्तन की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो प्यारे बच्चों उसे क्या कहते हैं? किण्वन। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। आगे है निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई का साधन नहीं है? तो कुओं द्वारा भी होती है, नलकूप द्वारा भी होती है और तालाब से भी होती है, समुंदर नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा कीटनाशक है? Two four D, D D T, B H C. तो यहाँ पर तीनों ही कीटनाशक हैं और टू फोर डी खरपतवारनाशी भी है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उपरोक्त सभी इसका बिल्कुल सही ऑप्शन है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो एडवर्ड जेनर ने की थी। तो ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही है। जीवाश्म ईंधन के दो उदाहरण दीजिए। तो हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कोयला और पेट्रोलियम क्या है, जीवाश्म ईंधन है, जीवित जीवों के अवशेषों से प्राप्त होते हैं हमें ये। खालिस्तान गैस दहन में सहायक है तो ऑक्सीजन है। बिटुमिन कार्बन का शुद्धतम रूप है, तो यहाँ पर एंथ्रासाइड होता है कार्बन का शुद्धतम रूप, शुद्धतम रूप। यहाँ पर बिटुमिन दिया हुआ है तो ये असत्य है। समझाइए खाद उर्वरक से किस प्रकार भिन्न है? तो उर्वरक एक मानव निर्मित लवण है। खाद एक प्राकृतिक पदार्थ है जो गोबर एवं पौधों के अवशेष के विघटन से प्राप्त होता है। उर्वरक का उत्पादन फैक्ट्रियों में होता है। खाद खेतों में बनाई जा सकती है। उर्वरक से मिट्टी को ह्यूमस प्राप्त नहीं होता और खाद से मिट्टी को ह्यूमस प्रचुर मात्रा में प्राप्त होती है। कोक के उपयोग का वर्णन करें। तो कोक का उपयोग इस्पात के औद्योगिक निर्माण और धातुओं के निष्कर्षण में किया जाता है। हमारे जीवन में सूक्ष्म जीवों की उपयोगिता पर तीन पंक्तियां लिखें। तो सूक्ष्म जीवों का उपयोग दही, ब्रेड एवं केक बनाने में होता है। सूक्ष्म जीव से अनेक प्रकार की उपयोगी औषधि तैयार की जाती है। सूक्ष्म जीवों का वाणिज्यिक उपयोग भी होता है, जैसे अल्कोहल, शराब व बियर बनाने में। सूक्ष्म जीव मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने व पर्यावरण शुद्धिकरण का भी कार्य करते हैं। मोमबत्ती के ज्वाला का चित्र सहित वर्णन करें। तो यहाँ पर मोमबत्ती की ज्वाला के तीन भाग होते हैं। सबसे बाहर का गर्म भाग होता है, पूर्ण दहन का बाह्य क्षेत्र होता है, ये नीले रंग का होता है। बी-, बीच वाला कम गर्म होता है, आंशिक दहन वाला मध्य भाग पीला दिखाई देता है आपको। सबसे कम गर्म जो होता है बिना जली मोमबत्ती का सबसे आंतरिक क्षेत्र काला दिखाई देगा आपको। तो ये मोमबत्ती की ज्वाला का आपको चित्र बना करके वर्णन करना था। तो इस तरीके से आपको अपने पेपर का हल करना था। तो आप इस पेपर से अपना मिलान कर सकते हैं कितने नंबर बनते हैं। धन्यवाद।